हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो neet UG स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है गाइज। ये आप सभी को पता है, टू राउंड्स जो है कंप्लीट हो चुके हैं, राउंड वन और round two, all India quota और state quota दोनों में ही कंप्लीट हो चुके हैं। अब बात करते हैं हम मॉपअप राउंड के। तो गाइज, अ, कुछ Official notice जारी किए गए हैं स्टेट काउंसलिंग को लेकर। तो आज मैं इस वीडियो में यही आपको बताने वाली हूँ, जिन भी स्टूडेंट्स ने राउंड टू के अंदर पार्टिसिपेट किया था और जो आगे करने वाले हैं उन सभी के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो आज मैं इस वीडियो में दो Official notice state councelling की आपको बताने वाली हूँ। आगे चलने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। अगर आप नेक्स्ट ईयर प्रिपरेशन कर रहे हैं तब भी ये चैनल आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि लास्ट ईयर की भी अपडेट आपको इस चैनल पर मिलेगी, उससे लास्ट ईयर की भी इस चैनल पर मिलेगी और इस साल की भी, और आगे भी आपको मिलती रहेगी। तो देखिए गाइस, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो दो नए Official notice out हुए हैं उनकी। तो देखिए, तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं ये, अ, फर्स्ट Official notice जो आउट हुआ है ये हरियाणा स्टेट के स्टूडेंट्स के लिए हुआ है, Pandit B D Sharma university of health sciences. ठीक है, आप देख सकते हैं ये revised physical document verification schedule है राउंड टू का। पहले कुछ और डेट दी गई थी, अब रिवाइज की गई है। ठीक है, तो कब से कब तक आपका रहेगा ये आप देख सकते हैं। अट्ठाईस नवंबर से आपका स्टार्ट है डे ऑफ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और अट्ठाईस से दो दिसंबर तक ये चलने वाला है। आ, टाइमिंग आप देख सकते हैं और कैटेगरी वाइज, अ, बुलाया गया है। जैसे अट्ठाईस नवंबर को evening two P M N R I category होगा, four P M P W B D, E S M, F F और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी होगा। ऐसे ही उनतीस नवंबर को मॉर्निंग नाइन ए एम को बी सी ए कैटेगरी बुलाई गई है। तीस नवंबर को B C B S C S T category बुलाई गई है। एक दिसंबर को ओपन कैटेगरी और दो दिसंबर को मैनेजमेंट कोटा और माइनॉरिटी कैटेगरी के स्टूडेंट जो है वो बुलाए गए हैं। वेन्यू कहाँ पर आपको पहुँचना है, गुरुग्राम में पहुँचना है, P W D rest house near forest office Gurugram. ठीक है, यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट नोट दिया गया है जो आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट होगा। जो भी स्टूडेंट है, ग्रुप ऑफ स्टूडेंट जो जिनने भी पार्टिसिपेट किया था राउंड टू में, आ, उनको अपीयर करना चाहिए before admission committee for document verification. First allotted, जो भी स्टूडेंट अलॉट किया है जिनने round two seat and successfully deposit provisional tuition fee. Next है आपका upgraded in round two seats and successfully deposited provisional tuition fee. Next है no change in round two of seats. और लास्ट डेट, डेट जो रहेगी रिपोर्टिंग की गाइज वो तीन दिसंबर रहने वाली है। तो एक और इसके साथ में अटैच किया गया है जो पुराना Official notice है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है आपको प्रिपेयर करके लाने हैं। तो ये डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट दी गई है जिसकी वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट, एक और अटैच किया गया है पहले का पुराना Official notice जो कि है public notice for N R I O C I P I O. ये भी मैं आपको अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर जब ये आया था तब मैं आपको बता चुकी थी एनआरआई वगैरह के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगी, कौन सी कंडीशंस जो है फुलफिल होनी चाहिए, वो यहाँ पर पूरी मेंशन की गई है। ठीक है गाइज़, ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन था। अब मैं बात करती हूँ दूसरे Official notice की, जो दूसरा नोटिस जारी हुआ है वो क्या हुआ है, तो देखिए ये गाइज सेकंड Official notice है ट्यूशन फ़ी को लेकर, रिवाइज्ड शेड्यूल को लेकर। तो क्या है इसके अंदर, in continuation of public notice bearing this, the last date of deposition of provisional last uh, tuition fee online through admission web portal is hereby extended to eighteenth November, twenty eighth November evening two P M तक आप कर सकते हैं एडमिशन mbbs और BDS कोर्स के एकेडमिक सेशन राउंड 2 की फीस। ठीक है, जो भी अदर टर्म्स रहेगी वो अनचेंज है, वो वही आपकी फॉलो होने वाली है। ये गाइज लोगों के, आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट लगता है या किसी पर्टिकुलर स्टेट का जानना है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइज।